निरक्षर आदमी में क्या होता है कि आत्मविश्वास बहुत गजब का होता है, क्योंकि उसने वो सारे तर्क पढ़े ही नहीं जिन तर्कों को पढ़ने के बाद सांप सूंघ सकता था। जो निरक्षर आदमी है वो ऐसे हर ज्ञान से बचा हुआ है जो ज्ञान उसकी, उसके आत्मविश्वास को, उसके कॉन्फिडेंस को तोड़ सकता था। जैसे एक सिंपल सी बात है ना भाई, जिस व्यक्ति को दर्शन की समझ नहीं है, विज्ञान की समझ नहीं है, वो चंदा को मामा कह सकता है। छोटे बच्चों को देखिए, बहुत सारी संख्या में उनकी मम्मियों को देखिए, उनके लिए चंदा मामा है, चंदा मामा है, लगाव है, प्यार मोहब्बत है, सब चीजें चल रही है। लेकिन जैसे साइंस ठीक से पढ़ लिया, क्या वो चंदा को मामा कह पाएगा? या मामला खत्म हो गया उसका? मामला खत्म। जिसने साइंस को ठीक से पढ़ लिया उसको पता लग गया कि अनंत आकाश गंगाओं में से एक आकाश गंगा के अनंत सूर्यों में से एक सूर्य, छोटा सूर्य के कई ग्रहों में से एक ग्रह की कई योनियों में से एक मनुष्य योनि के सात अरब लोगों में से एक मैं हूँ। इससे कॉन्फिडेंस बढ़ा या खत्म? खत्म कॉन्फिडेंस। और जिसे नहीं पढ़ा हुआ तो मस्त है, अरे परम तत्व हमको भेजे हैं, परम तत्व ने हमको अपने जैसा बनाया, क्योंकि इस गधे को आइडिया नहीं है चीजों का, अंदाजा नहीं है। पढ़े लिखे न होना कॉन्फिडेंस में अतीव वृद्धि कर सकता है। और कबीर को लेकर हजार प्रसाद जी का स्टैंड पॉइंट यही है कि कबीर का इतना प्रचंड आत्मविश्वास जो था, इसकी बड़ी वजह थी निरक्षर होना। दूसरा, क्या आप इस गलतफहमी के शिकार हैं कि साक्षर लोग ज्यादा समझदार होते हैं और निरक्षर लोग बेवकूफ होते हैं? इससे शिकार तो नहीं है आप लोग? बहुत लोग इससे शिकार हो जाते हैं कि साक्षरता बढ़ेगी, देश में नैतिकता बढ़ेगी। ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। साक्षरता बढ़ने से पूरा खतरा है कि अनैतिकता और बड़े स्तर पर जा सकती है, क्योंकि साक्षर आदमी को अनैतिकता के अच्छे रास्ते पता होते हैं, वो साइबर क्राइम कर सकता है, जबकि एक लठैत किस्म का आदमी साइबर क्राइम नहीं कर सकता, क्योंकि उसके पास वो तकनीक ही नहीं है, कौशल ही नहीं है। इसलिए निरक्षर आदमी ज्यादा समझदार हो सकता है, और यदि वो ज्यादा समझदार है तो उसका ज्यादा बल किस पे होगा? शास्त्रों पे होगा या तर्क अनुभव पे होगा? तर्क अनुभव पे। तो दूसरी बात है कि कबीर ने तर्क और अनुभव पर बल दिया क्योंकि वो निरक्षर थे और उनको शास्त्रों का वैसा ज्ञान नहीं था जैसा आमतौर पर उस समय के साक्षर लोगों को हुआ करता था। कितना अच्छा हुआ। और मैंने कहा था एक बार, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का बहुत प्रसिद्ध कथन है, मैं ज्ञानी बनना चाहता था इसलिए मैं स्कूल नहीं गया, क्योंकि स्कूल जाऊँगा तो ठोक पीट के वही पढ़ाएँगे जो सबको पढ़ाते हैं।
मेरी अपनी क्रिएटिविटी का क्या होगा? मेरी अपनी जिज्ञासाओं का क्या होगा? आप तो ठोक पीट के वही सिखा देंगे जो आपने सीख रखा है। और आजकल के स्कूल तो आधुनिक तार्किक शिक्षा दे भी रहे हैं, पहले के स्कूल भी कैसे होते थे? वही धर्म की शिक्षा, वही बाइबल पढ़ा रहे हैं, वही गीता कुरान पढ़ा रहे हैं। उन सबको सीखने से तो दिमाग कुंद होगा, उससे अच्छा तो यह कि आदमी ना पढ़े, अनुभव से, तर्क से, सामान्य जीवन के लड़ाई झगड़ों से, सड़क पर लोगों से बात करके सीखे, वो सीखना ज़्यादा अच्छा है। तो कबीर के महान व्यक्तित्व की एक वजह है कि कबीर निरक्षर थे और इस वजह से उनके भीतर दो चीज़ें आई, प्रचंड आत्मविश्वास आया और तर्क और अनुभव को शास्त्र की तुलना में प्राथमिक महत्व देने की समझ उनके भीतर पैदा हुई। एक पक्ष ये है।